नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा है। दरअसल यह पत्र राम मंदिर जो भव्य निर्माण किया गया है उसको लेकर तो मुख्यमंत्री nitish kumar ने बधाई दी ही है, साथ ही सीता माता जो है bihar में पुनौरा धाम जो स्थित है वहां पर सड़क और ट्रेन की मांग को लेकर मुख्यमंत्री nitish kumar ने पत्र लिखा है। पत्र में क्या कुछ लिखा है मुख्यमंत्री nitish kumar ने, हम, वो हम आपको बताते हैं। विषय सीतामढ़ी जिले से अवस्थित मां सीता की जन्म स्थली पुनौरा धाम हेतु सड़क एवं रेल संपर्कता के संबंध में सर्वप्रथम मैं आपको अयोध्या में भगवान राम के भव्य मंदिर के निर्माण एवं पवित्र नगरी अयोध्या के विकास हेतु किए गए कार्यों के लिए बधाई देता हूं। मुझे आपको यह बताते हुए अत्यंत खुशी हो रही है कि bihar राज्य के अंतर्गत सीतामढ़ी जिले में अवस्थित पुनौरा धाम माता सीता की जन्मस्थली के रूप में विख्यात है। भगवान राम की जन्मस्थली अयोध्या की तरह ही माता सीता की जन्मस्थली पुनौरा धाम का भी वृद्ध धार्मिक महत्व है। Bihar सरकार द्वारा यहाँ पर 50 एकड़ भूमि को अधिग्रहित कर पुनौरा धाम अंतर्गत मां सीता के मंदिर परिसर के विस्तार एवं सौंदर्यीकरण के का निर्माण निर्णय लिया गया है। यह संतोष का विषय है कि भारत सरकार द्वारा अयोध्या से सीतामढ़ी जिले तक राम जानकी मार्ग के निर्माण हेतु कार्य किया जा रहा है। इस मार्ग के बन जाने से श्रद्धालुओं को अयोध्या के साथ ही मां सीता की जन्मस्थली पुनौरा धाम आने में सुविधा होगी। अनुरोध है कि इस मार्ग को शीघ्र पूर्ण किए जाने हेतु संबंधित मंत्रालय को आवश्यक निर्देश देने की कृपा की जाए। साथ ही भारत सरकार द्वारा हाल के दिनों में रेलवे संपर्कता के संबंध में कई जन उपयोगी कार्य किए गए हैं, जिसमें वंदे भारत ट्रेन का परिचालन भी महत्वपूर्ण है। Bihar राज्य को भी इससे लाभ हुआ है, जिसके लिए मैं आपको विशेष रूप से धन्यवाद देता हूं। अयोध्या से सीतामढ़ी के बीच बेहतर रेल संपर्कता हो जाने से श्रद्धालुओं को काफी सुविधा होगी। अनुरोध है कि अयोध्या से सीतामढ़ी के बीच भी एक वंदे भारत ट्रेन के परिचालन हेतु रेल मंत्रालय को समुचित निर्देश देने की कृपा की जाए।
और सादर जो है मुख्यमंत्री nitish kumar के द्वारा यह पत्र लिखा गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीतामढ़ी जिले में अवस्थित मां सीता की जन्मस्थली पुनौरा धाम हेतु सड़क एवं रेल संपर्कता प्रदान कराने के लिए लिखा है यह यह पत्र मुख्यमंत्री nitish kumar ने। दरअसल मुख्यमंत्री nitish kumar जो पुनौरा धाम है तो वो राज्य सरकार अपने खर्चे पर उसको भूमि अधिग्रहण करने के बाद वहां पर सौंदर्यीकरण किया गया है। लेकिन जिस प्रकार से अयोध्या में भगवान राम का जो मंदिर भव्य बना है और वहां से जो श्रद्धालु आते हैं तो उनके लिए जो सड़क का निर्माण कार्य चल रहा है उसको तेज गति से करने के लिए मुख्यमंत्री nitish kumar ने यह पत्र लिखा है। और साथ ही वंदे भारत ट्रेन bihar को मिला है, लेकिन पुनौरा धाम से सीधे अयोध्या के लिए एक ट्रेन की मांग मुख्यमंत्री nitish kumar ने की है। दरअसल मुख्यमंत्री nitish kumar का यह पहला ऐसा चिट्ठी है जो कि उन्होंने नरेंद्र मोदी जो प्रधानमंत्री हैं उनको लिखा है। इससे पहले शायद ही मुख्यमंत्री nitish kumar ने कोई पत्र प्रधानमंत्री को लिखा हो और इस तरह की मांग उन्होंने कभी की हो। लेकिन दरअसल जब अयोध्या धाम, जहां पर भगवान राम की जन्मस्थली है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद वहां पर निर्माण कार्य किया गया, अयोध्या मंदिर बनाया गया, उसके बाद वहां से सीधे ट्रेन चलाने की, वंदे भारत चलाने की मांग की जा रही है मुख्यमंत्री nitish kumar के द्वारा, ताकि जो भगवान राम की जन्मस्थली का दर्शन करते हैं उनको माता सीता की जन्मस्थली का दर्शन करने में सुलभ हो सके। और साथ ही साथ जो सड़क निर्माण कार्य चल रहा है वो जल्द से जल्द अधिकारियों को निर्देश दे ताकि उसको पूरा किया जा सके। मुख्यमंत्री nitish kumar ने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर इस बात की मांग की है। देखने वाली बात यह होगी कि आखिरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस काम को कब तक करेंगे, करेंगे भी या नहीं करेंगे, ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन फिलहाल मुख्यमंत्री nitish kumar ने बड़ी मांग रखी है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से और वंदे भारत चलाने की मांग की है। साथ ही साथ जो सड़क बन रहे हैं उसको तेजी से काम कराने के लिए भी जो है उन्होंने आग्रह किया है। देखना है कि आखिरकार क्या कुछ करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, क्या वाकई में ही वंदे भारत ट्रेन चलेगा, ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा। लेकिन फिलहाल जो निर्माण कार्य चल रहा है उसको भी तेज गति से करने का आग्रह किया है nitish kumar ने। बड़े news4nation के साथ नमस्कार।